दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल AB TECH में। आज है 29 मई 2022 और जान लेते हैं आज की महत्वपूर्ण खबरें। सबसे पहली अपडेट असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती को लेकर के है। लिखा है कि प्रदेश के अशासकीय महाविद्यालयों को मिले 208 असिस्टेंट प्रोफेसर। प्रदेश के शासकीय सहायता प्राप्त महाविद्यालयों को दो विषयों में 208 नए असिस्टेंट प्रोफेसर मिल गए हैं। यूपीएचईएससी ने शनिवार को दोनों विषयों में असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती का अंतिम परिणाम जारी कर दिया है। भूगोल में असिस्टेंट प्रोफेसर के 142 पद हैं और मनोविज्ञान में छाछठ पद हैं। इन दोनों का परिणाम कल वेबसाइट पर अवेलेबल करवा दिया गया। जो भी अभ्यर्थी से संबंधित है वो अपना रिजल्ट चेकआउट कर सकते हैं। बात करते हैं दूसरी भर्ती के बारे में, जो कि रेलवे भर्तियों को लेकर के। लेकर रेलवे में ख़त्म होंगे दस हज़ार से अधिक पद। उत्तर मध्य रेलवे एनसीआर गैस गैर संरक्षित श्रेणी के दस हज़ार से ज़्यादा पदों को खत्म करने की तैयारी कर रहा है। प्रयागराज, झांसी एवं आगरा मंडल में मुख्यालय स्तर पर सूची बनाने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। बताया जा रहा है कि इकतीस मई 2022 को समाप्त किए जाने वाले पदों की सूची रेलवे बोर्ड को भेज दी जाएगी। रेलवे बोर्ड ने 20 मई को सभी जोनल रेलवे के महाप्रबंधकों को पत्र जारी किया था। डायरेक्टर एमपीपी रेणु यादव की ओर से जारी पत्र में गैर संरक्षा श्रेणी के 50 फीसदी पदों को तत्काल समाप्त करने को कहा गया है। आगे यहाँ पर देखिए लिखा है कि north central railway men's union के जोनल महामंत्री आर डी यादव के अनुसार एनसीआर में गैर संरक्षा श्रेणी के इक्कीस हज़ार पाँच सौ पद हैं। ऐसे में दस हज़ार से ऊपर पद खत्म होंगे। एनसीआर के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी डॉक्टर शिवम शर्मा ने माना है कि बोर्ड के पत्र पर विचार हो रहा है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं रेलवे में काफ़ी ज़्यादा पदों को ख़त्म किया जा रहा है और गैर संरक्षा श्रेणी के 50 परसेंट से ज़्यादा पदों को यहाँ पर ख़त्म किया जा रहा है। कुल मिलाकर के दस हज़ार से ज़्यादा पद खत्म हो जाएंगे। इसी के बारे में यहाँ पर भी देखिए अपडेट किया गया कि इतिहास बन जाएंगे रेलवे के कई पद। उत्तर मध्य रेलवे में अगर योजना के अनुसार गैर संरक्षा श्रेणी के दस हज़ार से अधिक पद खत्म कर दिए गए तो टाइपिस्ट, सहायक रसोइया, बिल पोर्टर, सैनिटरी हेल्पर, माली, दफ्तरी, बढ़ई, painter, assistant salesman, catering assistant, wallman सहित कई पद खत्म हो जाएंगे। अभी इन पदों पर कार्य कर रहे स्टाफ को अन्य विभागों में समायोजित कर दिया जाएगा और भविष्य में इन पदों पर कोई भी भर्तियां नहीं होंगी। तो आप लोग देख सकते हैं कितने अच्छे अच्छे पद हैं, लेकिन सरकार या कहें रेलवे इन पदों को पूरी तरीके से समाप्त कर रहा है। अगली अपडेट है यहाँ पर सेना भर्ती को लेकर के लिखा है कि सेना में दो साल बाद नई नीति से भर्ती।
कोरोना के कारण पिछले दो साल से बंद सेना की भर्ती फिर शुरू करने की तैयारी हो गई है। हालांकि इस बार एक नई नीति के तहत भर्ती की बात कही जा रही है। इस नीति के तहत अब तहत अधिकारी से नीचे के पदों पर अल्पावधि यानी शॉर्ट सर्विस के लिए सेना में भर्ती की जाएगी। इसकी, इस नीति के तहत भर्ती किए जवानों का कार्यकाल छः महीने के ट्रेनिंग समेत कुल चार वर्ष का हो सकता है। बताया जा रहा है कि इस नई नीति के तहत भर्ती होने वाले जवानों को सेना छोड़ते हुए छोड़ते समय कुछ लाख रुपए का एकमुश्त पैकेज दिया जाएगा। कुछ जवानों को चार साल पूरा होने के बाद दोबारा स्क्रीनिंग के जरिए नियमित करने की योजना है। इस वर्ष अगस्त से दिसंबर के बीच देश के अलग अलग इलाकों में सेना भर्ती के लिए रैलियां आयोजित होंगी। इस बारे में क्षेत्रीय सैन्य कमानों को पत्र भेजा जा चुका है। बड़े स्तर पर होने वाली भर्तियों के लिए स्क्रीनिंग बोर्ड और मेडिकल अफसरों की तैनाती के आदेश भी दे दिए गए हैं। भर्ती की तैयारियों के साथ आवेदन प्रक्रिया का खाका भी बन गया है। पैंतालीस दिन पहले उम्मीदवारों को ऑनलाइन प्रक्रिया पूरी करनी होगी। तो कुछ दिन पहले आप लोग देखे होंगे समाचार पत्रों में आया था कि सेना में भी अब पीपीपी के आधार पर भर्तियाँ होंगी, संविदा भर्तियाँ होंगी। उसी चीज़ों को यहाँ पर मेंशन किया गया है कि यहाँ पर अंशकालिक शॉर्ट सर्विस के लिए भर्तियाँ की जाएंगी, चार साल के लिए भर्तियाँ होंगी, बाकी को रिटायर कर दे मतलब बाहर कर दिया जाएगा पैकेज दे करके, बाकी जो कुछ होंगे उनको परमानेंट किया जाएगा। तो ये चीज़ें आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं और समझ सकते हैं। यही सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं। खैर हम लोग बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। यहाँ पर देखिए जो अगली अपडेट है वो है विभिन्न विभागों में पदों के भर्तियों को लेकर के। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं टीवी नाइन की तरफ से कल अपडेट दिया गया, इस पर वीडियो जारी किया गया है कि पूरे देश में साठ लाख से ज़्यादा पद खाली हैं और बेरोजगारी अपने तीन दशक के रिकॉर्ड स्तर पर है, लेकिन इसके बाद भी यहाँ पर भर्तियाँ नहीं की जा रही हैं। किस डिपार्टमेंट में कितने पद खाली हैं इसका भी पूरा ब्यौरा जारी किया गया है। तो इसका मैंने कल रात को यानी आज रात को ही एक नया वीडियो चैनल पर जारी किया हुआ है, तो आप लोग इस वीडियो को देख लेंगे तो सारा चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी कितने पद किस डिपार्टमेंट में खाली हैं, शिक्षकों के कितने पद हैं, पुलिस विभाग में कितने पद हैं, मेडिकल के कितने पद हैं, इंजीनियरिंग के कितने पद हैं, सारा डेटा वहाँ पर दिया गया। तो इस वीडियो को आप लोग हमारे चैनल पर ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। बीएड प्रवेश परीक्षा के बारे में अपडेट है कि बीएड प्रवेश परीक्षा के लिए चौदह सौ से अधिक केंद्र बनाने की तैयारी। रोहिलखंड विश्वविद्यालय बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा कराने की तैयारी में जुटा हुआ है। इस बार परीक्षा के लिए चौदह सौ से अधिक केंद्र बनाने की तैयारी है। इससे पहले इस परीक्षा के लिए कभी इतनी बड़ी संख्या में केंद्र नहीं बनाए गए हैं। बीएड प्रवेश परीक्षा के लिए फॉर्म बीस मई तक भरवाए गए हैं। इसके बाद विश्वविद्यालय की ओर से आवेदनों और उनके साथ संलग्न प्रमाण पत्रों और अंकों की जाँच के लिए टीम बनाई गई है। जांच किस तरह होगी और अंकों का जोड़ कैसे लगाया जाएगा, इसके लिए तकनीकी एजेंसी विश्वविद्यालय के पच्चीस से अधिक शिक्षकों का प्रशिक्षण दे रही है। इसी के साथ विश्वविद्यालय परीक्षा केंद्रों का निर्धारण करने में भी जुट गया है।
बढ़ते हम लोग अगली अपडेट की तरफ। यहाँ पर देखिए इलाहाबाद विश्वविद्यालय की परीक्षाओं को लेकर के अपडेट है कि जुलाई में होंगी पीजी की प्रवेश परीक्षा, मंगलवार तक तय हो जाएगा एजेंसी का नाम, इसके बाद होंगे आवेदन। इलाहाबाद विश्वविद्यालय में संगठक महाविद्यालयों में परास्नातक की प्रवेश परीक्षा जुलाई के तीसरे हफ्ते में आयोजित की जाएगी। इसके लिए जून के पहले सप्ताह से ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। परीक्षा के लिए एजेंसी का नाम इकतीस मई तक तय कर लिया जाएगा। जो भी अभ्यर्थी इलाहाबाद या उससे संबद्ध कॉलेजों से पीजी करना चाहते हैं उनके लिए अपडेट है कि आप लोगों के आवेदन शीघ्र ही शुरू होंगे। अभी एजेंसी का काम चल रहा है और जुलाई में आपकी परीक्षा होगी। बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ जो कि यूपी बोर्ड को लेकर के लिखा है, 10 जून के बाद कभी भी यूपी बोर्ड का रिजल्ट जारी हो जाएगा। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद की हाई स्कूल और इंटरमीडिएट 2022 की परीक्षा प्रायोगिक परीक्षा उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन का कार्य विधानसभा चुनाव का उलझा रहा है। स्थिति ये बनी कि यूपी बोर्ड को लिखित परीक्षा के बाद प्रैक्टिकल परीक्षाएं करानी पड़ेंगी। अब सब कुछ ठीक हो गया, सब कुछ परीक्षाएं हो चुकी हैं और अब जो लिखा है कि यहाँ पर रिजल्ट पर काम शुरू हो गया है। दूसरे चरण में कराई गई परीक्षाओं के अंक अभी भेजे जा रहे हैं, अंकों का मिलान किया जाना है। ऐसे में 10 जून के पहले परिणाम आने की संभावना नहीं है। 10 जून के बाद कभी भी परिणाम जारी हो सकता है। तो कुल मिलाकर के पूरी संभावना है कि 10 से 20 जून के बीच आपका परिणाम जारी हो जाएगा। वहीं पर कुछ जो नकल माफिया हैं, सट्टेबाज हैं, वो देखिए इस तरीके से छात्रों से ठगने का काम शुरू कर दिए हैं। लिखा है अंक बढ़ाने को प्रलोभन, सचिव ने लिखवाया मुकदमा। यूपी बोर्ड की वर्ष 2022 परीक्षा में प्रश्न पत्र लीक हो जाने का दाग परीक्षा के दौरान लग चुका है। अब परिणाम तैयार किए जाने के बीच असामाजिक तत्वों ने नए ढंग से एंट्री की है। वो परीक्षा में शामिल हुए छात्र छात्राओं उनके अभिभावकों को फ़ोन करके प्रलोभन दे रहे हैं कि वो अधिक से अंक अधिक से अधिक अंक दिला देंगे। यह जानकारी होने पर यूपी बोर्ड सचिव दिव्यकांत शुक्ल ने ऐसे अराजक तत्वों के खिलाफ सिविल लाइंस थाना मुकदमा में प्रयागराज थाने मुकदमा दर्ज कराया है। तो आप सभी से निवेदन है कि अगर इसी तरीके से कोई आपके पास भी फ़ोन, एसएमएस, ईमेल आता है तो इस तरीके से चक्कर में ना पड़ें। ये सब ठग होती हैं, आपसे पैसे ऐंठ लेंगे और होगा कुछ नहीं। अगर ऐसा कोई भी कॉल एसएमएस आता है तुरंत यूपी बोर्ड को आप मेल भेज करके कंप्लेंट करें कि ऐसा ऐसा आपके साथ हो रहा है और इनकी कार्रवाई कराने में मदद करें। अंत में बात कर लेते हैं सीटेट रिजल्ट को लेकर के। विभिन्न मीडिया और सोर्सेज से अपडेट मिल रही है कि सीटेट का जो रिजल्ट है वो रिवाइज्ड हो चुका है, कई अभ्यर्थियों के नंबर चेंज हो गए हैं। ठीक है, तो जो भी अभ्यर्थी सीटेट परीक्षा इस बार दिए थे अपना रिजल्ट एक बार ज़रूर चेक कर लें। कुछ अभ्यर्थियों के रिजल्ट यहाँ पर संशोधित हुए हैं। ठीक है, तो एक बार अपना रिजल्ट पुनः चेकआउट कर लीजिएगा सीटेट की ऑफिशियल वेबसाइट से या फिर हमारी website government job centre dot com से। ये हो गई दोस्तों आज की सारी सूचनाएं। आशा करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।